मासूमों के साथ दरिंदगी की कैसी तस्वीर देखकर आपको दिखाते हैं जिससे आपका भी कलेजा पसीज जाएगा। मामला Chaibasa के एक स्कूल का है, जहां बच्चे को सजा देने के नाम पर मोमबत्ती से उसका हाथ जला दिया गया।
फफोले पड़े इन हाथों की जलन बस केवल महसूस की जा सकती है, लेकिन फफोले देने वालों को कोई फर्क नहीं पड़ता। अभिभावकों ने इन्हें स्कूल में पढ़ने भेजा था। नन्हे हाथों में देश का भविष्य है, लेकिन इन हाथों को संवारने वाले गुरु ने ही जला दिया। ये मासूम तो बस यही पूछ रहे हैं कि हमसे क्या भूल हुई जिसकी ये सजा मिली है।
आग जला के ना हम लोग उनका हाथ ऊपर रखवा रहे थे, आग का ऊपर,
किस लिए रखवा रहे थे?
मोमबत्ती मोमबत्ती का। मारने के लिए धमकी दिया था।
मोमबत्ती का ऊपर।
हम्म।
तो सब सब तीन चार लड़का का ऐसे ही जा रहा था।
हटा रहे थे तो मारने के लिए धमकी दे रहा था।
फिर हटा दिए थे ना, ऊपर कर दिए थे ना, तो बोला ना धमकी दे रहा था।
मामला चक्रधरपुर के जील चर्च परिसर के बरूटा मेमोरियल स्कूल का है, जहां प्रिंसिपल साहिबा ने मोमबत्ती जलाकर बच्चों के हाथ रखवाए। हाथ जलने पर पिटाई की धमकी दी गई, फिर मरता क्या न करता। प्रिंसिपल को जैसे बच्चों पर सितम ढाने का भूत सवार था। हालांकि प्रिंसिपल साहिबा ने अपनी सफाई में इसे एक मजाक भर बताया है। स्कूल में चोरी की घटनाओं से परेशान होकर उन्होंने बच्चों को डराने के लिए ऐसा किया था।
जैसे अफवाह उड़ रहा है वैसा कुछ मैं सोच के नहीं की थी। ये सिंपल सा मैं क्लास में चोरी हुआ था, लगातार उस क्लास में चोरी हो रहा है, बस उसमें भय, बच्चों को भय दूर करने के लिए एक कर रही थी। और ये मजाक तौर पर हुआ तो कुछ सीनियर बच्चे थे वो सब भी जबरदस्ती उस पर नज़दीक में हाथ रखो हाथ रखो कि उसके कारण ये बच्चा ऐसा जल गया।
प्रिंसिपल साहिबा, शरारत एक दो बच्चे करते, सात बच्चों का हाथ कैसे जल गया? इनमें तीन छात्राएं भी शामिल हैं। प्रिंसिपल के खिलाफ अभिभावक गुस्सा हैं, लेकिन स्कूल के खिलाफ बोलने से कतरा रहे हैं। उन्हें डर है कि कुछ भी बोला तो बच्चों को स्कूल से निकाल दिया जाएगा। फिलहाल इस मामले की जांच की जा रही है।
तो मैटर को गंभीरता से लेते हुए वहां के अनुमंडल पदाधिकारी से इसका एक जांच करने का निर्देश मैंने दिया था। जैसे रिपोर्ट हम लोगों के पास आएगा तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई हम लोग करेंगे, ताकि इस तरह की घटना कहीं और पुनरावृत्ति ना हो।
रही है। इसमें जांच करके अभी मैंने थाना प्रभारी को भी बुलाया है, नियमानुसार जो भी कार्रवाई होगी वो की जाएगी।
लेकिन सवाल यह है कि किसी भी स्कूल में इस तरह की अमानवीय घटना होती ही क्यों है? अगर किसी बच्चे ने चोरी कर भी ली तो क्या उन्हें सजा देने का यही तरीका था? Anand Priyadarshi, Zee Media, Chaibasa.